हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तो आप सभी लोगों का आपके अपने channel StudyIQ IAS Hindi पर मैं Manoj Kumar बहुत बहुत स्वागत करता हूं और यह उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अपने लक्ष्य के प्रति दृढ़ निश्चय होकर के आगे बढ़ रहे होंगे। दोस्तों, आप लोगों के लिए जैसा कि हम लोगों ने एक yojna kurukshetra की सीरीज स्टार्ट की हुई है, उसमें एक महत्वपूर्ण मुद्दा इस समय दिया हुआ है, इंटरनेशनल रिलेशन का एक मुद्दा है जिसे हम कहते हैं दक्षिण दक्षिण सहयोग के बीच भारत अफ्रीका संबंध। आज इस टॉपिक पर हम लोग चर्चा करेंगे। दक्षिण दक्षिण सहयोग के बीच भारत अफ्रीका संबंध पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। आज हम इसका पांचवा लेक्चर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। yojana magazine आप लोग अच्छे से जानते हैं कि भारत के विकास से संबंधित सरकार की किसी एक योजना को या किसी एक कार्यक्रम को ध्यान में रखते हुए पूरी की पूरी योजना केंद्रित रहती है। उसमें किसी सरकार की योजना या कार्यक्रम के सभी पक्षों का विश्लेषण होता है और यह विश्लेषण दोस्तों सभी बड़े अधिकारी, सभी बड़े विभागों के जो उच्च अधिकारी होते हैं या विशेषज्ञ होते हैं, वही इस पर अपने आर्टिकल लिखते हैं और अपनी बात कहते हैं। और इसी वजह से यहां से सीधा-सीधा UPSC आपके प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के प्रश्न पूछता है, ध्यान रखना। तो आज हम जो पांचवा लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं, दक्षिण दक्षिण सहयोग और भारत अफ्रीका संबंध, ये एक इंटरनेशनल रिलेशन का एक इशू है और इसका भी संबंध कहीं ना कहीं भारत में व्यापार की सुगमता यानी कि हम कह सकते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के संदर्भ में हम इसको जोड़ भी सकते हैं और नहीं भी जोड़ सकते, ठीक है। लेकिन पहले आज इस आईआर के टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे, इंटरनेशनल रिलेशन के टॉपिक को लेकर के कि दक्षिण दक्षिण सहयोग के संदर्भ में क्या है। ये देखेंगे तो आप देखेंगे एक तरफ आप देख रहे हैं कि पूरे विश्व का नक्शा है और उसमें नीले कलर से पूरे विश्व के सभी देशों को रिप्रेजेंट किया गया है और उनमें से कुछ एक देश ऐसे हैं जिन्हें लाल रंग से उनको कलर किया गया है, रेड कलर से उनको पेंट किया गया है और वही जो देश हैं लाल रंग से जो रिप्रेजेंट किए गए हैं उन देशों को हम दक्षिण दक्षिण के देश कहते हैं। सामान्य तौर पर समझने की कोशिश करना कि दक्षिण दक्षिण का मतलब है क्या, दक्षिण का मतलब क्या है, दक्षिण दक्षिण का मतलब क्या है। सामान्य तौर पर हम देखें तो विषुवत रेखा जिसे हम इक्वेटर लाइन कहते हैं, पूरे पृथ्वी को दो भागों में विभाजित करती है। पूरे पृथ्वी को दो भागों में विभाजित करती है, एक दक्षिणी गोलार्ध और एक उत्तरी गोलार्ध।
Northern hemisphere and southern hemisphere. लोग दक्षिण का मतलब समझते हैं कि दक्षिणी गोलार्ध, लेकिन आपको ध्यान देना है इंटरनेशनल रिलेशन और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के जो विशेषज्ञ हैं और अन्य जो राजनीति के जो विशेषज्ञ हैं वो सब लोग इसके बारे में जानते हैं कि इसका संबंध भौगोलिक दृष्टिकोण से कम और राजनीतिक दृष्टिकोण से, डिप्लोमेटिक कूटनीतिक दृष्टिकोण से अलग है। यहाँ दक्षिण का जो संबंध है ये वो देश हैं जिनमें देखेंगे मैक्सिको है, आपका लैटिन अमेरिका वाला पूरा हिस्सा अमेरिका का है, पूरा अफ्रीका है, और इधर देखेंगे तो पूरा का पूरा एशिया का दक्षिणी एशिया वाला जो हिस्सा है, ये जो पोर्शन है इनमें आपके दक्षिण पूर्वी एशिया के देश भी हैं। ये वो देश हैं जो कभी किसी अन्य देश के गुलाम रहे थे, उनके उपनिवेश रहे थे, जो बाद में जाकर के स्वतंत्र हुए या बाद में इनकी खोज हुई या कुछ भी हुआ। और ये सामान्य तौर पर ये पिछड़े देश हैं। कैसे हैं? पिछड़े देश, विकासशील देश, अल्प विकसित देश है। उत्तरी जो देश कहलाते हैं वो विकसित देश कहलाते हैं और दक्षिणी देश कहलाते हैं विकासशील देश कहलाते हैं। तो यहाँ दक्षिण दक्षिण जो संबंध है, दक्षिण दक्षिण सहयोग है, वो विकासशील देशों के आपसी संबंधों का एक प्रदर्शन है, आपसी संबंधों का एक लेखा जोखा है, उनका एक कहा जाए कि एक रिलेशन है प्रॉपर तरीके से, उसी को ये रिप्रेजेंट किया गया है। अब यहीं पर भारत और अफ्रीका, पूरा अफ्रीका महाद्वीप और भारत भी इसी दक्षिण दक्षिण सहयोग का ही एक हिस्सा है। इसीलिए देखेंगे कि इंडो अफ्रीका रिलेशन में आप ये जो मैप देख रहे हैं, एक तरफ अफ्रीका, दूसरी तरफ रेड कलर और येलो कलर से बना हुआ आपका इंडिया है और ग्रीन कलर से बना हुआ आपका अफ्रीका महाद्वीप है। इन दोनों के बीच का रिलेशन है जिसे हम इंडो अफ्रीका रिलेशन कहते हैं। यही दोनों पक्षों को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे, क्या है कैसे है। आपकी इस yojana magazine में इसी के संदर्भ में सभी पक्षों को स्पष्ट तौर पर समझाने की कोशिश की गई है और उसी को मैं आप लोगों को डिस्कस करूंगा कि क्या-क्या चीजें हैं, किस-किस तरीके से हैं, कैसे-कैसे हैं, उन सभी पहलुओं को हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। ठीक है ना। सभी लोग जल्दी-जल्दी क्लास को ज्वाइन कर लीजिए और सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। Very good evening all of you. और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि आप लोगों से बस इतनी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चाहें तो मैं यही कह सकता हूं, आदेश तो नहीं दे सकता, लेकिन इतना कह सकता हूं कि आप लोग चाहें तो क्लास को लाइक जरूर कर दिया कीजिए थोड़ा सा, ठीक है। और अगर हो सके, अगर आप चाहते हैं आपके साथ के सभी लोग अच्छी क्लास उन लोगों तक पहुंचे और वो लोग इसका लाभ उठाएं, उनको भी मिले मौका, तो आप इस क्लास को जरूर शेयर किया कीजिएगा। ओके, चलिए तो इस पर हम बात करते हैं। दक्षिण क्या है? राजनीतिक दृष्टिकोण से अगर हम बात करें, अगर भौगोलिक दृष्टिकोण से हम बात करें तो दक्षिण का तात्पर्य है विषुवत रेखा से नीचे का हिस्सा।
ठीक है, लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से या कूटनीतिक दृष्टिकोण से कहेंगे, दक्षिण शब्द का अर्थ है दुनिया के वह क्षेत्र जिनका राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक इतिहास समान है, यानी कि जो औपनिवेशिक या साम्राज्यवादी युग के दौरान असमानताओं के तहत विकसित हुए थे या असमानताओं के तहत उनके साथ भेदभाव किया गया था। यानी कि ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, पुर्तगाल जैसे जो विकसित देश थे यूरोप के, जिन्होंने भारत सहित अन्य देशों को अपना उपनिवेश बना रखा था या अपनी साम्राज्यवादी लिप्सा के तहत इन पर कंट्रोल कर रखा था, ये वही देश हैं, क्योंकि इन सभी के सभी किसी न किसी देश के गुलाम बने रहे, इसलिए उन सभी देशों का राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक तीनों का जो इतिहास है वो समान है। दक्षिण को विकासशील क्षेत्रों की चिंताओं का एक वैचारिक अभिव्यक्ति के रूप में समझा जाता है, यानी कि ये सभी देश एक अभिव्यक्ति हैं, एक वैचारिक अभिव्यक्ति हैं जो दुनिया को यह बताते हैं कि हम सभी विकासशील देश हैं और हमारी अभिव्यक्ति, हमारी जो बातचीत है, हमारी जो जरूरतें हैं वो सब एक जैसी हैं। बेशक अलग-अलग भाषाएं हैं, बेशक अलग-अलग क्षेत्र हैं, खान-पान है, रहन-सहन सब कुछ अलग-अलग है, लेकिन जो उम्मीदें हैं, जो हमारी जरूरतें हैं, जो हमारी विचार हैं, वो सब एक जैसे हैं। इसी को कहते हैं दक्षिण, यानी कि विकासशील देशों का, जो कभी किसी के उपनिवेश रहे थे या साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा के शिकार रहे, उन देशों का समूह है ये। अब बात आती है कि दक्षिण दक्षिण सहयोग क्या है। दक्षिण दक्षिण सहयोग को हम ग्लोबल साउथ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एक शब्द और इस्तेमाल किया जाता है जिसे हम कहते हैं ग्लोबल साउथ, यानी कि वैश्विक दक्षिण कहते हैं इसको। क्यों कहते हैं? या अगर आप ये देखेंगे तो ये देखेंगे तो वैश्विक दक्षिण ही तो है, यानी कि विश्व के सभी देशों में से दक्षिण के देश, इसलिए इनको ग्लोबल साउथ कहते हैं, क्योंकि पूरे विश्व में दक्षिण में है, इसलिए। तो ये शब्द बार-बार आता है आईआर में, इसको आप ध्यान से समझिएगा। ग्लोबल साउथ क्या है? ग्लोबल साउथ अंतर्राष्ट्रीय बहुपक्षवाद में एक विशिष्ट आवाज के रूप में उभरा है, यानी कि यह बहुपक्षीय व्यवस्था में विश्वास करता है, एक पक्षीय व्यवस्था में विश्वास नहीं करता। अब कहोगे एक पक्षीय बहुपक्षीय है क्या? एक पक्ष अमेरिका का है, दूसरा पक्ष रूस का है। यानी कि जब दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ तो भारत दो पक्षों में, दो भागों में विभाजित हो गया, जिसे हम क्या कहते हैं, द्विध्रुवीय विश्व।
अमेरिका का एक ध्रुव और दूसरा रूस का एक ध्रुव। लेकिन भारत और जो नए नव विकसित देश थे, जो नव स्वतंत्र देश थे, ये किसी भी गुट में बटना नहीं चाहते थे। ये चाहते थे कि हम क्या करें, अपना विकास करना है, उनको किसी एक गुट में रह करके फिर से संघर्ष में नहीं पड़ना है। इसीलिए यह बहुपक्षवाद में विश्वास करते हैं, किसी एक पक्ष में विश्वास नहीं करते। यानी कि बहुत सारे केंद्र होने चाहिए, अकेला अमेरिका या रसिया नहीं। यानी कि हम कह सकते हैं जो मान्यता और शक्ति के लिए विकासशील देशों की आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व है, यह विकासशील देशों का प्रतिनिधि है। ये जो दक्षिण दक्षिण सहयोग है, जो इन सभी देशों ने अपना एक सहयोग बनाने की कोशिश की है, कॉपरेशन बनने की कोशिश की है। ग्लोबल साउथ वैश्विक विकास में तेजी से महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है, यानी कि ये बहुत तेजी से उभर के सामने आ रहा है। भाई विकसित देश जितना विकसित होना था उतना हो चुके हैं, अब उनका विकास जो है थोड़ा धीमे हो गया है। लेकिन हमारा जो दक्षिण के देश हैं, जो विकासशील देश हैं, अब वो तेजी से विकसित हो रहा है, बहुत तेजी से उनका विकास बहुत तेजी से हो रहा है। और कई देशों की आर्थिक और भू राजनीतिक प्रासंगिकता बढ़ी है, जैसे South Africa, Mexico, India, China. इन देशों की इतनी प्रासंगिकता बढ़ी आई है कि वैश्विक स्तर पर कोई भी संगठन इनको इग्नोर नहीं कर सकता, न भारत को, न ब्राजील को, न साउथ अफ्रीका को, न मैक्सिको को, न चाइना को। ये पी फाइव देश हैं, इनको इग्नोर करके आज की दुनिया में, आज के विश्व में कोई भी बड़ा डिसीजन नहीं लिया जा सकता। और ये पांचों महत्वपूर्ण देश, ध्यान रखना, ये आपके दक्षिण के देशों का ही एक हिस्सा है। ब्राजील अमेरिका में, मैक्सिको अमेरिका के, ब्राजील के ऊपर के हिस्से में। आ जाइए अब अफ्रीका में साउथ अफ्रीका, एशिया में इंडिया और चाइना। इनको आप कैसे इग्नोर कर सकते हैं? आज नहीं कर सकते। पहले दक्षिण दक्षिण सहयोग ज्ञान साझा करने और क्षमता निर्माण पर केंद्रित था। स्टार्टिंग में जब यह संगठन बना था तब इनके बीच में एक हुआ था कि हम आपस में एक दूसरे का ज्ञान साझा करेंगे, एक दूसरे को हम कॉपरेट करेंगे, एक दूसरे की क्षमताओं को विकसित करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। लेकिन जब ग्लोबल साउथ प्रॉपर तरीके से और आगे बढ़ने लगा तो ग्लोबल साउथ के देश एक नई वित्तीय संस्थान हाल ही में विकास वित्त में तेजी से सक्रिय हो गए। बहुत तेजी से हम लोगों ने इप्सा बना लिया, India Brazil South Africa IBSA, BRICS बनाया, ब्रिक्स बैंक का निर्माण किया। ऐसे कई सारे संगठन हमने बनाए और वित्तीय क्षेत्र में हम बहुत तेजी से आगे बढ़े। आज सोचिएगा, आपके दो बैंक हैं, दोनों का हेड ऑफिस नए बैंक बने, AIIB, Asian infrastructure investment bank और एनडीबी, नेशनल डेवलपमेंट बैंक।
ये इनके सेंटर कहाँ हैं? चाइना में, हेड ऑफिस चाइना में। तो बहुत तेजी से इनका वित्त विकास जो है बहुत तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है ना। यह सहयोग समुदायों और राष्ट्रों को उपनिवेशवाद, गरीबी, उत्पीड़न, पिछड़ेपन से मुक्त कराने के दीर्घकालिक ऐतिहासिक परियोजना को संदर्भित करता है। यानी कि यह सहयोग क्यों बनाया गया, ग्लोबल साउथ सहयोग, दक्षिण दक्षिण सहयोग क्यों बनाया गया? क्योंकि हम उपनिवेशवाद का विरोध करते थे, हमें इससे मुक्ति चाहिए थी, हमें गरीबी से मुक्ति चाहिए थी, हमें उत्पीड़न से मुक्ति चाहिए थी, हमें पिछड़ेपन को दूर करना था। तो यह हमारी सारी समस्याएं थी, इन सारी समस्याओं के समाधान के लिए ही इस सहयोग का गठन हुआ था। यह है दक्षिण दक्षिण सहयोग। एवरीबॉडी इट इज क्लियर? तो यह बहुपक्षवाद में विश्वास करता है, यह विकासशील देशों का प्रतिनिधि के तौर पर विकसित हुआ है। यह विकासशील देशों जो उपनिवेशवाद के शिकार रहे थे, उनकी गरीबी, उनके पिछड़ेपन, उनके शोषण इत्यादि को दूर करने के लिए सहयोग का गठन हुआ। स्टार्टिंग में यह केवल और केवल ज्ञान को साझा करने और क्षमता निर्माण के लिए था, लेकिन अब धीरे-धीरे वित्तीय संस्थान के स्तर पर भी, वित्तीय स्तर पर भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। एक दूसरे को वित्तीय सहायता भी उपलब्ध करा रहे हैं, just like a China, India, Brazil. और ये देखेंगे तो आप एक चीज देखिएगा, ये है ब्रंट लाइन, जिसे क्या कहते हैं, ब्रंट लाइन कहते हैं। और ये ब्रंट लाइन सोचिए यहां से गुजरती है ये इस तरीके से, और गुजरते हुए यूं इस तरीके से पूरे विश्व को उत्तर और दक्षिण में विभाजित कर देती है। इसके ऊपर जो हैं, जो देश हैं वो ज्यादा विकसित देश कहलाते हैं, और दक्षिण के जो देश हैं ये लेस डेवलप्ड कंट्रीज कहलाते हैं, ये कम विकसित देश है, पिछड़े देश है, विकासशील देश है। और ये ब्रंट लाइन जो है ये पूरी दुनिया को उत्तर और दक्षिण में विभाजित करती है। एवरीबॉडी इट इज क्लियर? तो दक्षिण क्या है, दक्षिण दक्षिण सहयोग क्या है? तो ये दक्षिण है, ये उत्तर है, और दक्षिण दक्षिण सहयोग अपने विकास के लिए आपस में एक होना और बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था में विश्वास करना। बोले कोई एक ध्रुव नहीं या दो ध्रुव नहीं, बहुध्रुवीय इस व्यवस्था में विश्वास करना, अपनी समस्याओं को दूर करना, अपनी आवाज उठाना, दुनिया को बताना कि हमारी सारे सबकी आकांक्षाएं, इच्छाएं और विचार सबके एक जैसे हैं। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको पढ़ना है, इसी तरीके से आईआर के आंसर भी लिखने हैं और समझना भी है। यही विचार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन क्या है, बल्कि जिस चीज के लिए आप तैयारी कर रहे हैं वही तो है।
ओके, तो आप लोगों के लिए जो महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि उस चीज़ को ध्यान रखिएगा। फरवरी हिंदी का बैच दूसरा हमारा स्टार्ट हो रहा है 9 फरवरी से, ये रहा 9 फरवरी, और ये सुबह 8 बजे का बैच है, मॉर्निंग बैच। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे साथ इसी पैटर्न पर आगे पढ़ाई करें, इसी तरीके से अपने लक्ष्य को हासिल करें, ध्यान रखना दोस्तों, आधे अधूरे मन से, आधे अधूरे तरीके से, सही दिशा ना होने की वजह से बहुत सारे ब्रिलियंट छात्र जो किसी तरीके से छोटा-छोटा पैसा जोड़ते हैं और अपने कोर्स को परचेज करते हैं, अगर सही गाइडेंस नहीं मिलती, सही दिशा नहीं मिलती, सही जगह पर नहीं मिलते, तो उसका कोई फायदा नहीं है। हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ जुड़ें और जुड़ करके अपनी सफलता को सुनिश्चित करने की कोशिश करें, और इसीलिए StudyIQ IAS ने आप लोगों के लिए एक बेहतरीन एक जो रणनीति बनाई है वो 4 स्टेज की रणनीति है। सामान्य तौर पर कोचिंगों में एक फाउंडेशन कोर्स कराया जाता है, सिर्फ एक फाउंडेशन कोर्स, केवल एक। लेकिन हमारे यहाँ जो फाउंडेशन कोर्स है वो केवल एक फाउंडेशन कोर्स नहीं है, 12 से 13 महीने का एक फाउंडेशन कोर्स अलग है जो कंप्लीट सिलेबस को कवर करता है, जिसमें प्री और मेंस दोनों पहले हो चुके होते हैं। फिर उसके बाद प्री के टाइम पीरियड में प्री का क्लास अलग से, रिवीजन क्लास चलती है अलग से सेपरेट, उसके साथ में उसकी टेस्ट सीरीज भी कराई जाती है, ठीक है ना। उसके बाद मेंस के टाइम पीरियड में हम मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम कराते हैं। जो लोग प्रारंभिक परीक्षा पास करते हैं उनको हम अपने सेंटर पर बुलाते हैं, 4 महीने अपने पास रखते हैं अपने खर्चे पर, और उनको हम पूरे दिन रात मेहनत करके उनको मेंस के लेवल पर तैयार करते हैं, पूरा फंड कंप्लीट, और जिसमें आपको कुछ और नहीं देना, कुछ एक रुपया भी नहीं देना है। रहने खाने की व्यवस्था दिल्ली में संस्थान की तरफ से हम ही लोग करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद इंटरव्यू की तैयारी, तो 4 स्टेज की तैयारी। उसके बाद आपको पर्सनल मेंटरशिप, यानी कि एक कोच आपको एक मेंटर दे दिया जाएगा जिससे आप अपने किसी भी डाउट को पूछ सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं उसके साथ, पूछ मतलब पढ़ाई लिखाई संबंधित। इसका मतलब ये नहीं कि उसको पकड़ के गाली देना है, ऐसा नहीं है। मतलब पढ़ाई लिखाई संबंधित कोई भी डाउट होता है तो उससे पूछ सकते हैं, ठीक है ना। क्लास नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, प्लस आपको test series, answer writing, weekly test, सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जाता है। और सबसे बड़ी चीज है कि यदि आप हमारे जैसे शिक्षकों को आप अपना कोच या मेंटर बनाना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो इस कोड को आप जरूर इस्तेमाल करिए।
इस कोड को यूज करने से आपको दो फायदे हैं। एक, मेरा एम के लाइफ, इस कोड को यूज करने के बाद आपको मैं पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड कराना शुरू करता हूं, ठीक है ना। और दूसरा, आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। जो एक्चुअल फीस सत्तर हजार के आसपास है, वो फीस आपकी कितनी हो जाती है, मात्र तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, ठीक है ना। लेकिन ये तभी होगी जब आप एम के लाइव कोड यूज करेंगे। और ये बैच दोस्तों ध्यान रखना, ये 2025 और 2026 के लिए है। जो लोग आप में से 2025 या 2026 में अपना टारगेट सेट कर रहे हैं, जो एग्जाम देना चाहते हैं और देना नहीं चाहते, बल्कि मैं कहूंगा कि एग्जाम देना ही नहीं चाहिए, एग्जाम देने के लिए तैयारी नहीं करनी चाहिए, बल्कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए पूरा प्रयास करना चाहिए। तो जो एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि वो इस बैच को ज्वाइन करें, जुड़ें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करने की कोशिश करें। क्योंकि एक चीज ध्यान रखना, बिना प्रॉपर गाइडेंस के, बिना प्रॉपर सही रणनीति के हम कितने भी हाथ पैर फेंक लें बेटा, ध्यान रखना सफलता नहीं मिलती। और आप लोग अच्छे से जानते हैं, ऐसा नहीं कि आप में से किसी को सच और झूठ पता नहीं है, आप सब कुछ जानते हैं, बहुत समझदार हैं आप सभी लोग, बहुत अच्छे तरीके से। तो फिर अननेसेसरी इधर उधर क्यों भटकना है, ढंग से करिए ना। आइए, और सुबह आठ बजे हम लोग मिलते हैं नौ तारीख, नौ फरवरी से, ओके, ध्यान रखना। और किसी तरह का कोई डाउट है, कोई भी चीज है, तो आप लोग मुझसे यहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा नाम, कोड लगाना मत भूलिएगा। और ये टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और मेल आईडी है, यहां पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये टेलीग्राम बार कोड है, टेलीग्राम बार कोड, जिसके थ्रू आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात आती है कि दक्षिण दक्षिण सहयोग क्यों गठित हुआ और कैसे गठित हुआ, ठीक है ना। दक्षिण दक्षिण सहयोग यानी कि यह सहयोग क्यों बना। यह सहयोग समुदायों और राष्ट्रों के उपनिवेशवाद, उनकी गरीबी, उनके उत्पीड़न, उनके पिछड़ेपन से मुक्त कराने के लिए एक ऐतिहासिक परियोजना के रूप में गठित हुआ था। यानी कि उन देशों की समस्याओं को दूर करने के लिए, उपनिवेशवादी भाव जो विचार थे उनका विरोध करने के लिए, अपने गरीबी, बेरोजगारी, पिछड़ेपन से मुक्त होने के लिए, देश को विकास के रास्ते पर ले जाने के लिए आपस में सहयोग करने की रणनीति बनाई गई इन सभी देशों ने, ठीक है ना। इसका पहला प्रयास कब हुआ? दक्षिण दक्षिण गठन का पता 1955 में इंडोनेशिया के बांडुंग में एक पहला सम्मेलन हुआ था, जिसे हम कहते हैं एफ्रो एशियाई सम्मेलन। कौन सा? एशिया अफ्रीका सम्मेलन, एफ्रो एशियाई सम्मेलन हुआ था बांडुंग में 1955 में। एशिया और अफ्रीका के देशों का आपस में सम्मेलन हुआ और इसी में दक्षिण दक्षिण सहयोग की नींव रखी गई।
इसी में इस सम्मेलन को मोटे तौर पर एसएससी south south cooperation के लिए एक मील का पत्थर माना गया कि यही है जिसने आगे एसएससी यानी कि south south cooperation का नींव रखी। और इस सम्मेलन में बर्मा, सीलोन, भारत, इंडोनेशिया और पाकिस्तान के द्वारा यह प्रायोजित था। इन देशों ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। सीलोन बोले श्रीलंका, इंडोनेशिया, बर्मा और पाकिस्तान, इन देशों ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। और इसमें उस समय के लगभग 29 स्वतंत्र देशों ने इसमें भागीदारी की थी इस सम्मेलन में। उस समय के इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो ने एक लाइन कही थी कि यह मानव जाति के इतिहास में लोगों का पहला, रंगीन लोगों का पहला, ध्यान रखना कैसे, रंगीन लोगों का पहला अंतर्द्वीपीय सम्मेलन है। अंतर महाद्वीपीय यानी एक सम्मेलन में पहली बार ऐसा सम्मेलन हुआ था अंतर महाद्वीपीय। किसका? रंगीन लोगों का। अब कहोगे ये रंगीन लोग कौन है? दोस्तों ये रंगीन लोग कोई और नहीं बल्कि हम काले लोगों को रंगीन कहा गया है, क्योंकि जो यूरोपियंस थे वो सब गोरे थे, सफेद, व्हाइट, और व्हाइट कोई रंग नहीं होता। व्हाइट के अलावा जो भी रंग है वो रंगीन है। Coloured people, it was the first coloured intercontinental summit in the history of the human being, इसको कहा गया पहला सम्मेलन। ठीक है। उसके बाद 1978 में संयुक्त राष्ट्र ने, यूएन ने अपनी एजेंसियों के भीतर दक्षिण दक्षिण व्यापार और सहयोग, south south trade and cooperation को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण दक्षिण सहयोग की इकाई की स्थापना की। हालाँकि दक्षिण दक्षिण सहयोग का विचार 1990 के दशक के अंत में ही विकास के क्षेत्र को प्रभावित करना शुरू किया था। यानी कि 1978 में यूएन ने इसको रिकॉग्नाइज किया था, अपनी एजेंसी में इसको डेवलप करने के लिए भूमिका निभाई थी, लेकिन प्रॉपर तरीके से इसने दुनिया को प्रभावित करना शुरू किया 1990 के बाद। ठीक है ना, ध्यान रखना। इस तरीके से दक्षिण दक्षिण सहयोग गठित हुआ था अपने इन उद्देश्यों के लिए और इस तरीके से गठित हुआ। क्लियर? अब बात आती है कि वैश्विक विकास में इसकी क्या भूमिका है, इसने क्या-क्या भूमिका निभाई। दक्षिण दक्षिण सहयोग राष्ट्रीय प्रणालियों के साथ जुड़ने और एसडीजी, एमडीजी जैसे वैश्विक लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्रिय होना चाहिए। एसडीजी बोले तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, सतत विकास लक्ष्य, सतत विकास लक्ष्यों पर इसको केंद्रित होना चाहिए। और एमडीजी बोले तो सहस्राब्दी विकास लक्ष्य, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स।
सहस्राब्दी विकास लक्ष्य, ये ध्यान रखना, ये 2015 में शुरू हुए और ये सन 2000 में शुरू हुए थे। इनकी संख्या थी 8 और इनकी संख्या है 17। यानी कि दक्षिण दक्षिण सहयोग को पहले अपने अंदर सहस्राब्दी विकास लक्ष्य और सतत विकास लक्ष्यों पर विशेष तौर पर सक्रिय रूप से भूमिका निभानी चाहिए, ये कहा गया है। जैसे जैसे इनको, इन लक्ष्यों को हासिल करेगा, इन सभी देशों का विकास होगा, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंतर्गत आपके आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय तीनों प्रकार के लक्ष्यों को शामिल किया गया है सतत विकास के अंदर। किस किस को? आर्थिक विकास, सामाजिक विकास और पर्यावरणीय विकास, तीनों को ध्यान में रखते हुए लक्ष्य तय किए गए 17। अगर इनका विकास होता है तो समझ लीजिए सबका विकास होगा। क्यों? क्योंकि ये तीनों क्षेत्रों की समस्या सबसे ज्यादा विकासशील देश या पिछड़े देशों की ही है, और इनको अगर आगे विकसित होना है तो इस पर फोकस करना पड़ेगा। दूसरा, विखंडन से बचने और सहायता के लाभों का अधिकतम करने के लिए सहयोग नेटवर्क को गहरा करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि दक्षिण के देश अपना अधिकतम लाभ लें, सहयोग करें, सारी चीजें करें और विखंडन से बच जाएं, टूटने से बच जाएं, तो इनको अपना नेटवर्क मजबूत करना होगा। और ये नेटवर्क मजबूत कर रहे हैं। विशेष रूप से इन्हें कृषि, खाद्य सुरक्षा और ग्रामीण विकास में उत्पादक क्षमताओं के निर्माण पर ध्यान देना होगा, तब जाकर के वैश्विक विकास भूमिका निभा पाएगा। क्योंकि अभी भी इन देशों में गरीबी, पिछड़ापन, भुखमरी इन देशों में सबसे ज्यादा है। इन देशों में अफ्रीका की कंडीशन तो आप लोग जानते हैं, सबसे ज्यादा अगर गरीबी भुखमरी के अगर इमेज आप देखेंगे तो अफ्रीका के चित्र ही दिखाई देते हैं सबसे ज्यादा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें कृषि का विकास करना पड़ेगा जो रोजगार और खाद्य सुरक्षा दोनों देगी। खाद्य सुरक्षा के लिए विशेष प्रयास करना पड़ेगा जिससे उनकी भुखमरी खत्म हो सके, और ग्रामीण विकास करना पड़ेगा जिससे उनका जीवन स्तर बेहतर हो सके। ठीक है ना। भविष्य की पहल के लिए, भविष्य के लिए और क्या करना होगा? भविष्य के लिए इन्हें मानव संसाधन के विकास पर बल देना होगा, ज्ञान पर, प्रौद्योगिकी पर और स्थिरता पर ध्यान केंद्रित करते हुए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें इनके परिणामों को विशेष तौर पर आगे लेके जाना होगा। हम मानव संसाधन विकास को आगे लेकर के जाएंगे, human resource development, technology develop करेंगे, अपने देश की व्यवस्था में स्थिरता लेकर के आएंगे। जो कहा जाए कि इन देशों में बहुत सारी समस्या हैं जिसकी वजह से हलचल पैदा होती रहती है, कभी क्षेत्रवाद के नाम पर, कभी समाजवाद के नाम पर, कभी किसी के नाम पर संघर्ष होता रहता है, उसकी वजह से आर्थिक विकास कंटिन्यू नहीं हो पाता। तो उसमें स्थिरता लानी पड़ेगी, राजनीति में भी, आर्थिक विकास में भी। ये इसका एक योगदान हो सकता है दक्षिण दक्षिण सहयोग का वैश्विक विकास में। अगर दक्षिण दक्षिण सहयोग इन सारी चीजों पर फोकस करेंगे तो समझ लीजिएगा विश्व का विकास होगा। कहते ना कि अगर आपको समाज का विकास करना है तो आप अपना विकास कर लीजिए, समाज का विकास हो जाएगा। हर व्यक्ति केवल अपने विकास पर ध्यान दे तो पूरे देश का, समाज का, सबका विकास हो जाएगा। सेम उसी तरीके से अगर दक्षिण के देशों की सबसे ज्यादा हालत खराब है, अगर उन देशों की स्थिति अच्छी हो जाए, वो अपने विकास पर फोकस कर ले तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ठीक है ना। अब वर्तमान में चुनौतियां क्या-क्या हैं, कर तो लेंगे, लेकिन क्या कोई चुनौती भी है, इसको भी जानना चाहिए। वर्तमान में जो चुनौतियां ये हैं कि व्यापार की प्रतिकूल वैश्विक शर्तें, यानी कि वैश्विक व्यापार की जो शर्तें लगाई गई हैं विकासशील और विकसित देशों के बीच की बड़ी समस्या है। विकसित देश चाहते हैं कि विकासशील अपना देश जो है अपना बाजार खोलें, इसीलिए वो अपने तरीके से व्यापारिक गतिविधियों को चलाते हैं। अगर भारत विकासशील देश अपने बाजारों को खोलते हैं तो विकसित देश उनके बाजार को खत्म कर देंगे, उनके उद्योग को खत्म कर देंगे। इसीलिए वर्तमान में जो व्यापारिक शर्तें हैं वो दक्षिण के देशों के अनुकूल नहीं है। इन देशों में सीमित निवेश है। क्यों? क्योंकि इनके पास बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, बेहतर शासन प्रणाली नहीं है, बेहतर सिस्टम नहीं है, इस वजह से निवेश भी कम है, निवेश कम है इसलिए विकास कम है। इनके पास संप्रभु ऋण संबंधी चिंताएं हैं, यानी कि इनके पास सॉवरेन डेट के कंसेप्ट नहीं है, यानी ऋण व्यवस्था इनके पास बहुत अच्छी नहीं है जिससे कि विकास को आगे बढ़ा सके। जलवायु परिवर्तन और कोविड जैसी नई समस्याएं हैं, आधुनिक समस्याएं। जलवायु परिवर्तन का सबसे ज्यादा प्रभाव गरीब लोगों पर, गरीब क्षेत्रों पर पड़ता है। विकसित देश या विकसित लोग, अमीर लोग उन सारी चीजों से अपने आप को बचा ले जाते हैं क्योंकि उनके पास टेक्नोलॉजी, उनके पास पैसा, सब कुछ है। सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं बेटा गरीब, चाहे गरीब व्यक्ति हो, गरीब वर्ग हो या गरीब देश हो। आज सोचिए जलवायु परिवर्तन का सबसे ज्यादा इफेक्ट किन पर पड़ रहा है? हमारे इंडोनेशिया, समुद्री क्षेत्र, विकासशील देश क्षेत्र, ये जो देश हैं उन पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। कोरोना का सबसे ज्यादा प्रभाव किन पर पड़ा? इन्हीं पर। अन्य देशों की तो कंडीशन पता है ना, विकसित देशों के पास पैसा है वो खर्च कर सकते हैं, उनके पास टेक्नोलॉजी कुछ भी डेवलप कर सकते हैं। विकासशील देश कहाँ जाएंगे? भारत ने किसी तरीके से कर लिया, चाइना ने किसी तरह से अपने आप को बचा लिया, ब्राजील ने, साउथ अफ्रीका ने बचा लिया, लेकिन बाकी अन्य, बाकी तो है ना। इनके देशों में संघर्ष और जीवन यापन की बढ़ती लागत जैसी हालिया संकट की समस्याएं, इनसे कैसे निपटेंगे? इनके आज जीवन है, जीवन यापन का संघर्ष है, जीवन यापन के लिए लागतें बढ़ रही हैं क्योंकि महंगाई बढ़ रही है, तो क्या किया जाए? तो ये एक वर्तमान की चुनौतियां भी हैं, दक्षिण दक्षिण सहयोग की वर्तमान चुनौतियां, इनसे कैसे निपटेंगे? अब यहीं पर बात करते हैं भारत अफ्रीका संबंध के बारे में।
भारत अफ्रीका संबंध, यस। तो हमने अभी तक देखा दक्षिण, दक्षिण दक्षिण सहयोग, उसका गठन, उसका उद्देश्य, उसकी प्रक्रिया, उसकी व्यवस्था, सारे पक्ष हमने उसमें देखे हैं। इसी तरीके से सारी चीजों को सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ने की, समझने की कोशिश कीजिए। ओके, भारत अफ्रीका संबंध की बात की जाए तो भारत अफ्रीका संबंध सिंधु घाटी सभ्यता और अफ्रीकी सभ्यता, यानी कि जो इजिप्ट की सभ्यता, मिस्र सभ्यता, उससे बहुत पुराने संबंध रहे हैं। प्राचीन समय से ही हमारे संबंध रहे हैं। दूसरा, हिंद महासागर के माध्यम से प्राचीन मिस्र और भारतीय शासकों के बीच समुद्री संबंधों का मानसूनी संस्कृति की स्थापना की। मानसून की खोज हुई हिप्पालस वगैरह के माध्यम से, ठीक है ना। हमारे संबंध बने अफ्रीका तक आने जाने के, सारी चीजें हुई। फिर दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी की नैतिक और राजनीतिक जागृति ने अफ्रीकी नेताओं द्वारा गांधीवादी नैतिकता के प्रति आभार व्यक्त करने के साथ साथ संबंधों को और मजबूत किया। ये आप अच्छे से जानते हैं कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका गए और कितने सालों तक वहां रहे। 1915 9 जनवरी को वापस लौटे। तब तक उन्होंने जो गांधीवादी मूल्यों का वहां विकास किया, राजनीति का जो विकास किया, उसके लिए आज भी वह लोग गांधी को अपना आदर्श मानते हैं, जिनमें आगे जाकर के नेल्सन मंडेला जैसे लोग उभर के सामने आए थे साउथ अफ्रीका में। तो हमारे संबंध अफ्रीका के आज से नहीं है, प्राचीन काल से है, ठीक है ना। तो ये मत समझना कि अभी से हमारे संबंध है। दूसरा, अब अफ्रीकी विकास में भारत क्या योगदान कर सकता है, कैसे योगदान दे सकता है, इसमें क्या-क्या हो सकता है, ये आप समझ सकते हैं, ठीक है ना। भारत का योगदान, संयुक्त भारत संयुक्त राष्ट्र के शांति मिशनों में सक्रिय रूप से भाग लेता रहा है और स्वतंत्र अफ्रीकी राज्यों का समर्थन करता है, पहली बात। यानी कि शांति सेना के जो मिशन है अधिकांशतः अफ्रीका में होते हैं। अधिकांश जहां पर इंसर्जेंसी होती है, जहां पर संकट होता है, किसी भी आतंकवादी उग्रवादी ग्रुप का या किसी देश में समस्या होती है, तो भारत संयुक्त राष्ट्र की शांति सेना के रूप में शामिल होता है, अपने सैनिकों को भेजता है, अपने अधिकारियों को भेजता है और वहां पर शांति कायम करने में भूमिका निभाता है। और भारत शुरू से ही स्वतंत्र अफ्रीकी राज्यों का समर्थन करता रहा है। वो कभी नहीं चाहता कि भारत कभी नहीं चाहता है कि कोई भी देश किसी का गुलाम बने। बांडुंग सम्मेलन जो 1955 में हुआ था, दक्षिण दक्षिण सहयोग के एक मील का पत्थर है जो उत्तरी प्रभुत्व वाली प्रणालियों को चुनौती देता है और अपना विकास किया, उसमें भारत भी एक शामिल था, ठीक है ना। भारत अफ्रीकी सहयोग की गतिशीलता, गतिशीलता यानी कि अब आगे और क्या हो सकता है, कैसे हो रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद सुधार, हम लोग यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में सुधार चाहते हैं, भारत को स्थायी सदस्य के रूप में मान्यता मिले, हम ऐसा चाहते हैं, ठीक है ना। स्वास्थ्य समानता यानी कि सभी को स्वास्थ्य के स्तर पर समानता का अधिकार मिले, आगे सबको मिले। जलवायु न्याय, क्लाइमेट जस्टिस, यानी कि इसमें ऐसा ना हो कि जलवायु परिवर्तन के लिए दोषी लोगों को छोड़ दिया जाए और जो गैर जरूरी दोष, दोषी जो देश हैं उन पर इसका प्रभाव पड़े, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम चाहते हैं कि जिसने जलवायु परिवर्तन की समस्याओं को जन्म दिया है वो अपनी भूमिका को ज्यादा निभाए, इसी को कहते हैं न्याय। और सोचिए पूरे जलवायु परिवर्तन को सबसे ज्यादा प्रभावित किया अमेरिका ने, यूरोप के देशों ने, और उसका प्रभाव किसे पड़ रहा है? इन गरीब देशों पर। आज वो लोग कहते हैं भारत जैसे देशों के लिए कि भाई इनको ज्यादा भूमिका निभानी चाहिए। क्यों भाई? गंदगी आपने फैलाई तो सफाई भी सबसे ज्यादा आप करोगे, हम तो केवल अपने हिस्से की करेंगे। अमेरिका जैसे देश कहते हैं कि भारत चाइना को बराबर की सफाई करनी चाहिए जलवायु की। नहीं भाई, जिसने ज्यादा गंदगी फैलाई है वही गंदगी को ज्यादा साफ करेगा। हम अपने हिस्से का करेंगे, तुम अपने हिस्से का करो, यही न्याय है। ऊर्जा सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करने के द्विपक्षीय और बहुपक्षीय जुड़ाव मजबूत होता है, क्योंकि इन्हीं तरह के मुद्दों पर दक्ष-, दक्षिण, दक्षिण के जो देश हैं वो सहयोग कर रहे हैं और सहयोग करेंगे, ठीक है ना। इस तरह के मुद्दों पर, ऊर्जा सुरक्षा पर, जलवायु न्याय पर, स्वास्थ्य की समानता पर और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधारों पर। और ये देश बहुत बड़ा भूमिका निभा सकते हैं, बहुत बड़ा सपोर्ट करने के लिए तैयार है। यह जुड़ाव इकोवॉश, अफ्रीकी महाद्वीप मुक्त व्यापार समझौता, ब्रिक्स देश, ओआईसी, एडीबी, एनडीबी और अन्य क्षेत्रीय संगठनों तक फैला हुआ है। और यह जुड़ाव लगातार बढ़ता चला जा रहा है। इतने सारे संगठन लगातार विकसित हो रहे हैं। ये दक्षिण दक्षिण सहयोग का एक बहुत बड़ा नमूना है और भारत लगभग इसमें सभी देशों में, सभी ग्रुप में शामिल है। यही बता रहा है कि अफ्रीका जो है, अफ्रीका महाद्वीप पूरा भारत के साथ कैसे जुड़ा हुआ है और भारत इन अफ्रीकी देशों के साथ कैसे जुड़ा हुआ है और आगे किन-किन मुद्दों पर भारत और अफ्रीका के देश एक साथ खड़े हुए हैं, वो मुद्दे ये रहे, ये रहे, ये रहे। और ये उनके जुड़ाव के तरीके हैं कि कहां-कहां पर हम जुड़े हुए हैं। एवरीबॉडी इट इज ओके, इसको आप समझिए। अब देखिए भारत अफ्रीका संबंध के माध्यम से क्या लाभ मिले हैं, अब तक क्या-क्या हुआ है। ध्यान रखिएगा 2001 और 2013 के बीच व्यापार की मात्रा 14 गुना वृद्धि हुई थी। 2001 और 2013 के बीच में भारत और अफ्रीका के देशों के बीच में जो व्यापार है वो 14 गुना बढ़ा। हाइब्रिड सहभागिता, हाइब्रिड यानी कि ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों।
रणनीति के साथ भारत अफ्रीका में शीर्ष पांच निवेशकों में से एक बन गया। भारत अफ्रीका में निवेश करने वाला टॉप फाइव नेशंस में से एक है, यानी कि टॉप पांच देशों में से भारत सबसे बड़ा निवेशक है एक, ठीक है ना। व्यापार विविधीकरण, निजी निवेश और भारत अफ्रीका साझेदारी परियोजना जैसी पहल 2022-23 तक व्यापार को 100 बिलियन डॉलर तक पहुंचाने में योगदान करती है। यानी कि डाइवर्सिफाइड ट्रेड, निजी निवेश और भारत अफ्रीकी साझेदारी परियोजना के माध्यम से हमारा जो व्यापार है 100 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है, 100 बिलियन डॉलर। एग्जिम बैंक, जो भारत की एग्जिम बैंक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, आयात निर्यात बैंक कहते हैं, के फोकस अफ्रीका कार्यक्रम, उसने एक फोकस अफ्रीका कार्यक्रम किया कि किया है एग्जिम बैंक का कि अफ्रीका पर फोकस करिए कार्यक्रम और भारत अफ्रीका साझेदारी परियोजना जैसी पहल विकास को बढ़ावा देती है, इसने और ज्यादा बढ़ावा दिया है। व्यापक आर्थिक सहयोग समझौता, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन ट्रीटी, ठीक है ना, समझौता, सेपा कहते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन सीका एग्रीमेंट, और व्यापार समझौते विभिन्न क्षेत्रों में निवेश आपसी विकास में योगदान करते हैं। ये भारत और अफ्रीका देशों के बीच में एक ये समझौते हुए हैं जिसकी वजह से व्यापार और आर्थिक गतिविधियां और ज्यादा बढ़ी। यानी कहने का मतलब यह है कि मैंने इसमें योजना के अंतर्गत जितने पॉइंट हैं वो तो मैंने आपको डाले ही डाले, इसके अलावा कुछ और नए पॉइंट हो सकते हैं, तो मैंने सभी कुछ आपको बना करके एक कंप्लीट नोट्स बना करके दे दिया है। इसके माध्यम से आप अपना भारत अफ्रीका संबंध, दक्षिण दक्षिण सहयोग जैसी सारी चीजों को, नोट्स को इससे पूरा तैयार कर सकते हो। क्वेश्चन कैसे भी पूछ लिया जाए, यू कैन डू, आराम से कर सकते हो, कोई समस्या नहीं है। अब यहां पर देखिएगा किस पर, यहां पर प्रारंभिक परीक्षा का क्या प्रश्न बन सकता है। दक्षिण दक्षिण सहयोग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, दक्षिण दक्षिण सहयोग के गठन की जानकारी 1955 में दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुए एशिया अफ्रीका सम्मेलन से लगाई जाती है। 1978 में संयुक्त राष्ट्र ने अपनी एजेंसियों के भीतर दक्षिण दक्षिण व्यापार और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण दक्षिण सहयोग इकाई की स्थापना की। गलत कूट का चयन कीजिए, केवल एक, केवल दो, दोनों और दोनों में से कोई नहीं। ध्यान रखना, सही कूट नहीं, ध्यान से पढ़ने की कोशिश कीजिए अच्छे तरीके से। क्या पूछा गया है? गलत कूट। इन दोनों में से गलत कौन सा है? हो सकता है दोनों गलत हो, हो सकता है कोई भी गलत ना हो, हो सकता है कोई एक गलत हो। अब ये आपको सोचना है, अगर क्लास को अच्छे तरीके से पढ़ा है तो ठीक है। और मुख्य परीक्षा का संभावित प्रश्न, दक्षिण दक्षिण सहयोग का अर्थ क्या है और भारत इसके लक्ष्यों को पूरा करने में किस प्रकार अपनी भूमिका निभा रहा है, स्पष्ट कीजिए। यह आईआर का मेंस का क्वेश्चन है।
ओके, तो कुल मिलाकर के अगर मैं कहूं तो यहां से देखिएगा, हमने डिस्कस किया क्या क्या, दक्षिण क्या है, पहले दक्षिण को समझा, फिर हमने दक्षिण दक्षिण सहयोग क्या है इसको समझा, ठीक है ना। फिर हमने दक्षिण को मैप पर देखा, दक्षिण का मतलब, दक्षिण दक्षिण सहयोग का मतलब मैप पे कहां से कैसे कैसे है उसको हमने देखा। उसके बाद हमने देखा किस चीज के बारे में, दक्षिण दक्षिण सहयोग क्यों और कैसे गठित हुआ, कब गठित हुआ, ये हमने इसके बारे में देखा। उसके बाद में वैश्विक विकास में दक्षिण दक्षिण सहयोग अपनी क्या भूमिका निभा सकता है और कैसे निभानी चाहिए, इसके बारे में हमने बात की। फिर हमने बात की कि वर्तमान में चुनौतियां क्या-क्या हैं इसके सामने। क्लास भारत अफ्रीका संबंध कब से हैं, ये भारत अफ्रीका के बीच में, भारत अफ्रीका के विकास में कैसे कौन सी भूमिका निभा सकता है और ये संबंध जो है और कैसे लगातार बढ़ रहे हैं, भारत और अफ्रीका के बीच में सहयोग किन किन मुद्दों पर आगे बढ़ रहे हैं और कैसे बढ़ रहे हैं, ये हमने देखा। और भारत आर्थिक संबंध जो है, भारत अफ्रीका के आर्थिक संबंध, कि हमारे आज तक आर्थिक संबंध कितने आगे बढ़ चुके हैं और कितना विकास हो रहा है, ये हमने देखा विद डाटा, आंकड़ों के साथ। और अल्टीमेट ये संभावित प्रश्न हमने देखे हैं। तो आई थिंक आप सारी चीजें कवर कर सकते हैं इससे। बस ध्यान रखना दोस्तों, इससे आपका कंप्लीट नोट्स बनके तैयार हो रहा है। जैसे प्रश्न पूछा जाता है उतने ही एंगल से मैं इसके डायमेंशंस डिस्कस करता हूं। और सोचिए बस इतना आप लोगों से क्या चाहिए, आप लोगों से चाहिए एक छोटा सा सहयोग, छोटा सा कॉपरेशन कि क्लास को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों तक इसको जरूर शेयर करें। और किसी तरह की कोई डाउट है, कोई भी चीज है तो आप मुझे यहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कोर्स परचेज करने के साथ में आप एम के लाइव कोड यूज करना मत भूलना, अन्यथा आप लोगों के सिलेक्शन और आप लोगों के जो डिस्काउंट है उसमें मेरी अपनी कोई भूमिका नहीं होगी। अगर आप चाहते हैं कि मेरा पर्सनल गाइडेंस आप लोगों के साथ बना रहे, कोड इस्तेमाल करिए, आराम से इसको ज्वाइन करिए, ठीक है ना। Thank you very much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.